नमस्कार दोस्तों इशर सदाव आपका भिला करें और आपकी छोलिया इशर के आशवाद से भरी रहें तो दोस्तों आज बात करेंगे यदि आप या आपके आसपास ऐसे फैक्ति देखते हैं जिनके हाथ या पैर में छे उगलिया हैं तो इसका क्या मतलब होता है देखे इस वीडियो में दोनों बाते बताऊंगे जोच्छे क्या मेनिंग्स होती हैं और scientifically इसे क्या बोला जाता है या किस वज़े से किसी व्यक्ति के हाथ या पैर में छे उगलिया हो जाती है देखे यदि scientifically बात की जाए तो इसे polydactically disorder कहा जाता है किसी भी इंसान के जीन में DNA के कम या जादा होना polydactically disorder की वज़े बनता है इस genetically condition को grey कहा जाता है इस disorder से हाथ और पैर की उंगलियों की बनावर थोड़ सी बिगर जाती है या अत्रित उंगलिया हो जाती है यह disorder पीडी दर पीडी भी चला आता है अगर किसी के माता पिता या करीबी रिष्टदार को यह disorder है तो इनके बच्चे में भी इसके होने की संभावना 50% बढ़ जाती है अब यह जरूरी नहीं है कि सारे केसिस में पूरी उंगली ही निकले कभी कभी इसकिन पर हलका सा उभार भी निकल आता है और इसको सरजरी कराकर आसानी से निकाला जा सकता है और इस सरजरी से केवल थोड़ा सा मार्क्स बच जाते हैं देखे अगर इस डिसॉर्डर की बात की जाए तो पांसों में से एक इंसान में इसके लक्षन पाये जाते हैं और मूल रूप से अफ्रिकन लोगों में इसकी जादा देखा गिया है इस तरह की उमल्या को होना अगर मशूर व्यक्तिम की बात की जाए तो रृतिक रोशन, मशूर एंकर, ओप्र विंफ्रे इन लोगों के हाथ पर पैरों में भी एक से ज़्यादा उमल्या हैं अगर समुद्र शास्त की बात की जाये, तो जिन भी लोगों के हाथ में या पैरों में 6 अंगलिया होते हैं, उनको भागी शाली माना जाता है, लेकिन इनके अंगलियों की जो एक्स्ट्रा जो होती हैं, वो जिस हैंड पे होती हैं, उस परवत और उस हैंड के पूरे गुणो को analyzes करके पर विसके बाहि हैं सही धंग से वदा आ सकते हैं जैसे कि यदि किसी व्यक्ति कि हाथ का जो अंगोठा है या जो प्यार का अंगोठा खासकर कर दो आप कह सकते हैं कि उग्लिया हैं अंगोठा आपका 2 है खासकर उसका जो ङंगल मोड़म हुआ है काफी मोटा मजबूत है और खासकर जैसे कि एक चाभी नुमा जैसी अंगूठा होता है रेंच की जैसी चाभी होता है वैसा अंगूठा है मतलब काफी उसमें एंगल है और काफी मजबूत अंगूठा है तो इसमें शुक्र के गुण को बढ़ा देता है क्योंकि जो हमारा अ लेकिन इनमें एक कमी बढ़ जाती है वह अत्यदिफ कामातुर प्रक्रिती के हो जाते हैं अर्फात काम भावना बहुत बढ़ जाती है अब इसमें भी कक्टेग्री होती है ये अंगुली बहुत चोटी है तो उतने काम भावना नहीं बढ़ती है सॉंदर प्रती लगाओ या चीजें आप कह सकते हैं वीनस के गुण बढ़ जाती हैं कला सॉंदर इन जीजों के प्रती आकर्षिन ज्यादा होता है लेकिन यदि अंगोटा जादा ही टेल्ट और जादा बड़ा बढ़ा और जादा टेल्ट है उस कंडिशन में थोड़ी सी कामक भावनाएं जादा हो जाती हैं अब यही बात कनिष्टिका उंगले के साथ देखे कनिष्टिका जो उंगले होती है जो सबसे चोटी उंगली जिसे आप कहते हैं यह जो उंगले होती है यह बुद्ध की उंगले होती है बुद्ध वैसे भी बुद्धि का व्यापार का तरkę सकता का तो जी सबी व्यक्ति के ट्रूद्धि का उंगले बढ़े किताब बहुत चाए करते हैं जब भी कोई काम करेंगे सोच विचार करकर करेंगे हानी लाप को विचार करकर ही काम करेंगे देखी इसमें भी वही बात है कि यदि जितनी बड़ी जितनी लंबी अंगली होगी उतना ही बुद्ध के गुण बढ़ जाएंगे और साथ इसाथ जब भी आग किसी भी व्यक्ति का विशलीशन करें निश्चित रूप से उसके परवत के उठान को देखें और साथ इसाथ उस पर शुब अशुब चिन जैसे तिल होना या तिल करना होना या गड़ा होना या क्रॉस होना इन सारी चीजों को देखने के बादी प्रेडिक्शन की जाते हैं लेकिन समुद्र शास्त में जब भी आपकी एक अंगुली खासकर बुद्ध परवत की उगली अगर बढ़ जा रही है बुद्ध की उगली बढ़ जा रही है तो बुद्ध के गुणों का विकास हो जाएगा और यदि अंगुटी की अंगली ब झाल